ओहो दोस्तों ये क्या हो रहा है जी? आओ आओ देखो ये क्या कर रहे हैं। भैया ये क्या कर रहे हो?
एक्चुअली कच्ची हड्डी भैया इसलिए दी, दी जाती है हम लोग अपने dog को देते हैं क्योंकि एक तो इससे क्या होता है dog को जो है कैल्शियम भी मिलता है। दूसरी चीज़ क्या है इसके जबड़े जो हैं दांत वगैरह जो है जबड़ा जो है वो मज़बूत हो जाता है और जो इसका हेड है हेड ये जो आपका हेड ऊपर का जो पोर्शन होता है हेड ये बड़ा हो जाता है। इसलिए हम इसको हफ़्ते में दो से तीन बार जो है ये हड्डी थोड़ी सी बॉईल करके इसको दी जाती है ताकि इससे जो इसके अंदर का जो बोन मैरो होता है, ये जो आप देख पा रहे होंगे, ये जो बोन मैरो है, इससे इसकी भी हेल्थ का जो है काफ़ी इफ़ेक्ट पड़ता है, इससे कुत्ता बड़ा स्ट्रांग रहता है और इसलिए हम लोग इसको जो है ये हड्डियाँ जो है देते हैं। बाकी दूसरी चीज़ क्या है कि जो हम लोग अपनी डाइट में जो है रॉ चिकन उसको कीमा बना करके, रॉ फ़िश को कीमा करके या जो एनिमल्स के आपके क्या नाम है गोट वगैरह के जो ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कलेजी हो गया, उसके क्या नाम है फेफड़े हो गए, ये सब जो है हम उसको रॉ करके मिन्स करके उसको जो है राइस में के साथ जो है बॉईल करके उसको मीट हम रॉ डालते हैं बस। तो इसी वजह से ये जो आप हमारे dog के अंदर जो शाइनिंग या इसकी जो मस्कुलरिटी जो देख रहे हो, उससे ये डेवलप होती है। हड्डी देने का फ़ायदा ये है कि इसका जो क्या नाम है दांतों की सफ़ाई हो जाती है, जबड़े मज़बूत हो जाते हैं और उससे क्या है कि इस हड्डी से जो है इसको कैल्शियम भी मिलता है, जो इसके अंदर बोन मैरो होता है। आप जानते हैं कि बोन मैरो तो जो अगर इंसान भी बोन मैरो लेता है तो उसकी हड्डियाँ काफ़ी मज़बूत रहती हैं और लॉन्ग टाइम तक कुत्ता भी जो है स्टड के लिए अच्छा बना रहता है।
तो भैया एक आपने बोला कि रॉ चिकन देता हूँ रॉ मटन देता हूँ। तो मुझे एक बार बताओ इंडिया में तो रात बीमार हो जाते कुत्ते फिर आप क्यों देते हो?
जी, रॉ चिकन। सर एक्चुअली जब मैं बेसिकली जब कनाडा में मैं रहता था तो मैंने वहाँ देखा है कि जो डॉग्स को जो है क्या नाम है रॉ ही जो है नॉनवेज उसको दिया जाता था। तो लोगों का यहाँ परसेप्शन है कि भाई इंडिया का जो टेम्परेचर है वो गर्म है, इसलिए रॉ इसको नहीं देना चाहिए। लेकिन मेरी मानना ये है कि भाई ये जो जंग, ये जो कुत्ते जो हैं हमारे पास, जो Presa canario जो डॉग्स हैं, ये बेसिकली क्या नाम है इतनी मस्कुलर ब्रीड होती है, इसको अगर आप रॉ नहीं दोगे तो ये इसकी वो जो मस्कुलरिटी जो है ना वो डेवलप नहीं हो पाएगी। दूसरी चीज़ क्या है कि ये dog को जो है रॉ ही खाना ज़्यादा पसंद आता है as compare to cooked meat. Multi vitamin और कैल्शियम जो है इसका जो है कि आ, हम लोग हर पंद्रह दिन में कैल्शियम का एक सैशे दे देते हैं और मल्टीविटामिन जो है, जो ह्यूमंस की मल्टीविटामिन आती है ए टू जेड, वो हम लोग इसको हफ्ते में एक एक दे देते हैं। तो उससे क्या है कि वो थोड़ा मल्टीविटामिन एक मन को भी शांति मिल जाती है कि भाई हमारा dog जो है मल्टीविटामिन दे रहे हैं उसको। अदरवाइज़ इसको जो है जो हम फूड दे रहे हैं उसको इन सब चीज़ों की कोई ज़रूरत नहीं है।
तो दोस्तों ये थे भैया, ये नीचे जो शैतान बच्चा लेटा हुआ है, ये है कैना कैरसो Presa canario सॉरी मेरे मुंह से ना Presa canario और cane corso एक जैसा ही निकलता है, लेकिन दोनों ब्रीड में बड़ा फर्क है दोस्तों। और ये देख लीजिए Presa canario बड़ा लाडला सा बच्चा है और ये खा रहा है कच्ची हड्डियाँ, जो हमने आज तक मेरे ख्याल से मैंने पहली बार ही देखा कि हेड मजबूत होता है। चलो अच्छी बात है और लोगों को देना भी चाहिए, क्योंकि कुत्ते तो जंगली हैं जानवर, वाइल्ड लाइफ है, लेकिन आजकल तो सारा कुछ रेडीमेड ही हो गया।
देना भी चाहिए बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आजकल तो देखिए कुत्तों को जो है रखा जाता है एसी में, लेकिन जो dog है वो बिल्कुल वाइल्ड लाइफ में ही रहने वाला एक जानवर होता है। हम लोग उसको एसी में रख करके, इसीलिए इनकी इम्यूनिटी सिस्टम जो है अलग अलग कंट्रियों में देखेंगे आप, अब्रॉड देखेंगे तो वहाँ के कुत्ते जो हैं ज़्यादा आपको मस्कुलर और बिल्ड बिल्ड वाइज ज़्यादा बेटर मिलेंगे। और इंडिया में जो है एसी में रख करके इनकी जो इम्यूनिटी सिस्टम है वो खुद ही जो है ब्रीडर लोग ख़राब कर दे रहे हैं।
<laughs> चलो ये मैं आपको ब्रीडिंग की बात आ गई है, ये भैया का फार्म है, ये वीडियो जल्दी आने वाला है, इसमें आपको फार्म टूर भी मिलेगा। और ऐसे आप यकीन करोगे पंद्रह बीस dog और हैं, सारे दिखाऊंगा अगली वीडियो में, बने रहियो। और भैया का नंबर नीचे है। और Presa canario के बहुत शानदार इंडिया के ब्रीडर हैं भैया, और एक बार आके इनके पास क्वालिटी चेक कर लेना। और ये ऐसी जो छोटी छोटी चीज़ें होती है ना, ये इंप्लीमेंट करना शुरू कर दो। Thank you दोस्तों, बाय बाय।